सब टीवी पर टेलीकास्ट होने वाली सीडियल बालवी रिटन्स के अपकमिंग एपिसोड्स पे हद मसेदार होने वाली हैं क्योंकि एक और हमने खोया है देबु को तो वहीं दूसरी और देबु की आत्मा भरतनगर में एक हीडो वाली एंट्री लेने वाली है जहीं है दोस्तों दरसल अब हमें देबु की आत्मा का एक नाया लुक देखने के लिए मिलने वाला है जहां अपने इस नए लोक में देबु की आत्मा एक धमाकेदार एंट्री लेती हुई नजर आने वाली है अब कमिंग एपिसोर्स काफी जादे इंट्रस्टिंग होने वाली हैं क्योंकि भगवान ने दिया है देबु को दस दिन का वक्त कि इन दस दिन तक वो रह सकता है भरतनगर में इतना ही नहीं यहां पर मिली है देबु को ये भी हिदायत कि अगर उसने अपनी सचाई किसी को बताने की कोशिश की तो वो अपनी सचाई किसी को नहीं बता पाएगा लेकिन अगर वो किसी की मदद करना चाहे अच्छाई के लिए तो वो हर किसी की मदद कर सकता है वेल एक और जहां हमें देबू की ये हीरो वाली एंट्री देखने के लिए मिलने वाली है तो दूसरी और आप देखेंगे कि अब भरत नगर में रे ने मचाई है तबाही खतरनाख खिलोनों के साथ ही बच्चों के खिलोने जहां हुए चोरी तो यहां पर रे ने उन खिलोनों को बना दिया इतना खतरनाख कि एक के बाद एक ये खिलोने मचा रही है भरत नगर में बड़ी तबाही जिससे विवान है बहुत ही ज्यादा परिशान विवान जो अब ये सोच रहा है कि भंबाल की तो मौत हो चुकी है शिनकाई की जो सबसे बुरी शक्ति थी वो थी भंबाल और भंबाल ही इतने समय से धरती लोग पर भरत नगर में इतना कुछ कोहरा मचा रहा था लेकिन अब जब भंबाल ही नहीं रहा तो ये सब कुछ क्यों और किसी वज़ा से हो रहा है विवान इन नई बाते भी पता चलने वाली है जो यहां विवान जाएगा वी लोग जहां वो शोरे से बात करने की कोशिश करेगा लेकिन यहां उसे पता चलेगा कि शोरे तो अखंड समाधी ले चुका है तब बाल परी बताएगी विवान को कि अब शोरे अखंड समाधी ले चुका ह और हमें अब एक नए बालवीर की जरूरत है और इसके लिए हम नए बालवीर की तलाइश कर रही हैं और यहां आप देखने वाले हैं काफी कुछ मज़ेदार जब बालपरी विवान को इस सब बताती हुई आएगी नजर तो विवान भी थोड़ा बहुत इमोशनल होगा शौक्ड होगा और कहीं न कहीं परिशान भी होगा कि आखिरकार ये नया बालवीर कौन होगा वो नए बालवीर को किस तरह से ढूनेंगे अब अपकमिंग एपिसोड में तो देखना यही मज़ेदार होगा कि आखिरकार किसे नया बालवीर बनाया जाएगा क्या वो रे होगा क्योंकि अब हर कसी को यही लगेगा कि रे ही बालवीर के जिम्मेदारी ले सकता है लेकिन इससे भी ज्यादा मज़ेदार देखना तो यह होगा कि हमारे देबू की आत्मा जो वापस लोटाई है वाइट कलर के सूट पूर्ट में बाइक पर पैटे हुए बालवीर लेगा धमा के दार एंट्री और करेगा लोगों की मदद यानि जो भी मुसीबत में फसा ह होगा एक अंजान शक्ति यानि देबू की आत्मा उन लोगों की मदद करती हुई नजर आएगी और हरको इसी को देखकर थोड़ा सा हैरान होगा कि यह सब कुछ किस सारा से हो रहा है वह लाने वाले एपिसोड्स होंगे काफी सादा मज़ेदार तो देखते रहिए सब टी